हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में और मैं हूं तनु। अगर फ्रेंड्स आपने मेरे तरीके से हेयर वॉश कर लिया ना तो आप सारे शैम्पू भूल जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छी रेमेडी है। अगर आप इस रेमेडी को लगाते हैं तो आपको एक बार में ही बहुत ज़्यादा अच्छा कमाल का रिजल्ट मिलने वाला है। अगर आप इस रेमेडी को लगाते हैं तो इससे आपके बालों में कमाल की तो चमक आने वाली है, आपके बाल स्ट्रेट भी होंगे, साथ ही साथ आपके बाल मजबूत होंगे, आपके बालों का hairgrowth होगा और आपको अगर हेयर फॉल की समस्या है तो धीरे-धीरे आपका हेयर फॉल जो है कंट्रोल में हो जाएगा और आपके बाल बाउंसी भी बनेंगे और आपके बाल बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होने लगेंगे। आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं तो आपके बाल जो है रिपेयर होने लगेंगे, बहुत ही ज़्यादा अच्छे इसके रिजल्ट आपको मिलेंगे। फ्रेंड्स सिर्फ आप एक बार इसको लगाइए, आप एक बार लगाएंगे ना तो दूसरी बार आपका खुद ही मन करेगा इस रेमेडी को लगाने का। जी हाँ फ्रेंड्स, ये रेमेडी बहुत ज़्यादा अच्छी है। इस रेमेडी को बनाना बहुत ज़्यादा आसान है, आप इजीली इसको बना सकते हैं और जो भी चीज़ मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ वो आपके घर पर होगी, अगर नहीं है तो आपको ज़्यादा महंगा नहीं पड़ेगा ये पैक। आपको मैं जल्दी से बता देती हूँ कि इस हेयर पैक को किस तरीके से बनाना है। सिर्फ आपको पंद्रह मिनट लगाना है फ्रेंड्स। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं बस आपसे एक यही रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको चाहिए Multani mitti. जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास डेली वाले Multani mitti है तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपके पास Multani mitti का वो जो डेला नहीं है तो आप ये पाउडर फॉर्म में आता है, आप पाउडर फॉर्म में ले सकते हैं। मैं यहाँ पर पाँच चम्मच ले रही हूँ, आप देख लीजिए चम्मच मेरा बड़ा है और मैं यहाँ पर पाँच चम्मच Multani mitti इसलिए ले रही हूँ क्योंकि मैं अपने स्कैल्प से लेकर पूरे बालों की लेंथ में अप्लाई करने वाली हूँ। अगर आपको सिर्फ अपने स्कैल्प में लगाना है और अपने बालों में पूरी लेंथ में नहीं लगाना है तो आप कम ले सकते हैं। और आप फ्रेंड्स अपने बालों की लेंथ के हिसाब से ही Multani mitti लीजिए, क्योंकि मेरे बाल लंबे हैं इसलिए मैंने पाँच चम्मच लिया है। तो आपके अगर बाल छोटे हैं तो आप इसमें कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद मैं इसमें हाफ पैकेट दही ऐड कर रही हूँ। आप घर वाला दही लेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा है। दही भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये हमारे बालों को मुलायम बनाता है, हमारे बालों में शाइन ऐड करता है, डैंड्रफ को दूर भगाता है। तो मैंने यहाँ पर आधा पैकेट ही लिया है, पूरा पैकेट नहीं लिया है। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ Aloe vera. यहाँ पर आपको ऐड करना है एक चम्मच Aloe vera जेल। अगर आपके पास मार्केट वाला नहीं है तो आप फ्रेश वाला भी ले सकते हैं, उसका जेल निकाल लीजिए और उसको इसमें ऐड कर दीजिए। अब मैं धीरे-धीरे इसमें जो है पानी को ऐड कर रही हूँ। जैसे हीना पैक बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हमें ये पैक को तैयार करना है। मैं एकदम यहाँ पर पानी बिल्कुल नहीं डाल रही हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा, पतला हो जाएगा तो बालों में टपकेगा।
ठीक से अप्लाई नहीं हो पाएगा। अब इसके बाद मैंने फ्रेंड्स इसमें ऐड किया है चावल का आटा। अगर आप इसमें चावल का आटा ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, अगर नहीं करना है तो इसको आप स्किप कर सकते हैं। चावल का आटा मैंने इसलिए इसमें ऐड किया है क्योंकि ये सन स्क्रीन की तरह काम करता है। एक तो बाल हमारे खूबसूरत भी होते हैं, साथ ही साथ ये सन से प्रोटेक्ट करता है चावल, इसलिए मैंने यहाँ पर चावल का आटा दो चम्मच लिया है। ठीक है फ्रेंड्स, आप इस तरीके से धीरे धीरे जो है पैक को बना लीजिए। बिल्कुल जैसे मेहंदी घोलते हैं ना, आपको सेम उसी तरीके से ये पैक को बनाना है। बहुत ही शानदार आपका ये पैक बनकर तैयार हो गया है। इसको लगाना बहुत आसान है फ्रेंड्स, बस आपको थोड़ा सा ये ध्यान रखना है क्योंकि अगर आप एक बार में गलती कर देंगे तो आपको दोबारा बिल्कुल मन नहीं करेगा। ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मैं आपसे फिर से एक बार और रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि अगर आपको वीडियो थोड़ा सा यूज़फुल लगा है तो एक लाइक अभी कर दीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, आपको इस पैक को लगाने से पहले अपने बालों को अच्छे से काटना है। अगर आपके बालों में गांठें रह गई और आपको ये पैक लगाते हुए उलझन आई तो आप इस पैक को दोबारा लगाना बिल्कुल नहीं पसंद करेंगे। इसलिए आप अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लीजिए ताकि आपके बालों में कोई भी उलझन ना रहे, आप आसानी से इस पैक को लगा पाएँ। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरीके से जो है मैं अपने बालों को कॉम्ब कर लिया है अच्छे से। अब इसके बाद जो है मैं ये पैक को अपने बालों में अप्लाई करने जा रही हूँ। मैं आपको मैं फुल एप्लीकेशन दिखाने वाली हूँ, आपको इस रिज़ल्ट भी आपसे शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं सेक्शन ले रही हूँ और इस तरीके से मैं जो है अपने बालों में, स्कैल्प में और पूरे बालों की लेंथ में लगा लूँगी। मेरे बाल इतने बेजान नहीं हैं, अच्छे बाल हैं। अगर आपको लगता है कि आपके बाल बहुत ज़्यादा डैमेज हो गए हैं तो आप कोशिश ये करिए कि आप अपने पूरे बालों में लगाएं, अच्छे से लगाएं। और आप अगर किसी और की मदद से अपने बालों में अप्लाई करवाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि अगर आपको खुद से एक्सपीरियंस नहीं होगा बालों में कुछ लगाने का तो आप ठीक से नहीं लगा पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, आ, जितना हो सके आप या तो दूसरों से लगा लीजिए, अगर खुद लगा रहे हैं तो इस तरीके से सेक्शन बना बना के अपने पूरे बालों में अप्लाई कर लीजिए। जैसे हीना लगाते हैं ना, सेम वैसे ही आपको ये लगाना है। मैं सिर्फ यहाँ पर इसको पंद्रह मिनट रखूँगी। फ्रेंड्स अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई हैं ना तो आप इसको पंद्रह मिनट ही रखें। और जिनके बाल ऑयली हैं, जिनके बालों में से ऑयल निकलता है, तो वो इसको बीस मिनट रख सकते हैं अपने बालों में, क्योंकि अगर आप ज़्यादा देर रख लेंगे तो आपके बालों को ये ज़्यादा ड्राई भी कर सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से मैं जो है अपने पूरे बालों में देखिए लगा लिया है। स्कैल्प में भी लग चुका है, मेरे पूरे बालों की लेंथ में भी लग चुका है, पीछे बाल हैं तो उनमें भी मैं अपने बालों में अप्लाई कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन, अगर हम कोई रेमेडी बना रहे हैं तो वो बना तो लेते हैं, लेकिन उसका एप्लीकेशन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम किस तरीके से अपने बालों में अप्लाई कर रहे हैं। अगर एप्लीकेशन अच्छा होगा तो उसके रिजल्ट भी हमें अच्छे मिलेंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है मैंने अपने आगे के बालों में, पीछे के बालों में अच्छे से अप्लाई कर लीजिए कर लिया है। और फ्रेंड्स अगर आप इस रेमेडी को लगाते हैं तो आप कोई पुरानी टी शर्ट ही पहने, वरना आप फिर मुझे बुरा भला कहेंगे कि मेरी टी शर्ट ख़राब हो गई ऐसा वैसा, तो आप पुरानी टी शर्ट पहन लीजिए। अब मैं अपने बालों का जो है जूड़ा बना लूँगी। देखिए आप देख रहे हैं कितना अच्छा सा एप्लीकेशन हो गया है मेरे बालों में, पूरे बालों में लग चुका है। ठीक है, इसको सिर्फ पंद्रह मिनट रखिए। मैंने जूड़ा बना लिया है, मेरे बाल लंबे हैं तो मैं खोल के नहीं रख सकती हूँ, आप चाहें तो बाल खोल के रख सकते हैं अगर आपके बाल छोटे हैं तो। और देखिए जब मैंने हेयर वॉश कर लिया पंद्रह मिनट के बाद तो आप खुद देख सकते हैं कमाल की चमक आएगी, आपके बाल स्ट्रेट होंगे और आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा। मतलब आप जब अपने बालों में कॉम करेंगे ना तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है। खुद ही आप इसको दोबारा ट्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आप शैम्पू के साथ साथ ये रेमेडी को भी फॉलो करते हैं ना तो आपके बाल मजबूत भी होंगे, हेयर फॉल ख़त्म होगा, आपको मतलब बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदे मिलने वाले हैं। आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा, जो पहले की लेडीज़ें थी वो Multani mitti का ही यूज़ करती थी अपने बालों के लिए, इसलिए उनके बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत रहते थे, स्ट्रॉन्ग रहते थे। यहाँ तक कि वो जब बहुत ज़्यादा बूढ़ी भी हो जाती थी ना तब भी उनके बाल लंबे रहते थे, हेयर फॉल नहीं होता था। तो यही कारण है क्योंकि अब केमिकल वाले प्रोडक्ट चलने लगे हैं, हम उन पे निर्भर रहने लगे हैं, तो इससे हमारे बाल जो है ज़्यादा ख़राब होते हैं और हमारे बाल जल्दी टूट के गिरने लगते हैं। अगर हम नेचुरल चीज़ों से अपने बालों को वॉश करेंगे तो हमें अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और Multani mitti के तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हैं, जितने बताओ उतने कम हैं। स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, अगर फेस पे लगाते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छी है, बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है, बहुत टाइम से लोग इसका यूज़ करते आ रहे हैं। तो आपके बाल तो खूबसूरत होने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी यूज़फुल लगा है तो मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स लोगों में इस रेमेडी को, वीडियो को शेयर कर दीजिए। और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ पूछना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूँगी। और फ्रेंड्स आप मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं या फिर मेरे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बराबर में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे वीडियो के लेटेस्ट नोटिफिकेशन पहुंचे आपको सबसे पहले और आप मेरे वीडियो को देख पाएँ। और फ्रेंड्स आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो।